मेरा दो सोनोग्राफी हुआ है अब अब्रिवन गुड मॉनिंग कैसे हैं आप लोग उमीद करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे तो यहां पर मैं खेर बुंदी का रायता बना रही थी उसके पहले मैं यह बता दू कि अचानक मुझे दुबारा फिर से आज सोनोग्रा था मेरी मतलब सासु मा के साथ और मुझे पता था कि यह सब प्रॉब्लम अभी होनी है इसलिए फिर मैंने उनको बोला था रुकने के लिए एक बार मेरा सोनोग्राफी हो गया था अल्टरा सांड जो था पर थोड़ा सा गड़वड आया था अब वो क्यो आया था वो मुझ का रायता को ना मैंने फूल ने डाल दिया था यह दही था और मुझे चटपटा खटा खाने का बहुत मन करता है तो मैं इसमें सूखी मिर्चे डाली थी मैंने और जो लैसुन और अद्रक यह भी सब कुचर के डाला हुआ था इसमें तो इस तरीके से आप रायता का सा बगार लगा लिए था राई का तड़का डालके और इस पर हम डाल देंगे यह देखिए तो इससे स्वाद और चार गुना बढ़ जाते हैं तो मुझसे इन में रोटिया बहुत अच्छे से खप जाती है अगर मुझे कुछ घटा तीका मिल जाता है तो यह मैंने बना हो जाता है और यह ना मेरी सासुमा को यह बहुत अच्छा लगा था बाद में मैंने अच्छा इस पर थोड़ा सा नमक डाला था नमक आपको तब डालना है जब आप बिलकुल खाने के लिए बैठी रहे हो अगर पहले से आप डाल देंगे तो फिर वो पानी छोड़ देता है फिर यहाँ पर देखे मॉर्णिंग का समय था तो मॉर्णिंग मैंने का एक अच्छा सा पहले ऑईल लेती हूँ क्यों कि उसके बाद रिलेक्सफल होके अराम से फिर जाओंगी यही सब कर रही थी अर्टरा सांट की डेट भी मुझे दे दी थी उन्होंने पर मुझे किटनी है वैसे भी एक किटनी नहीं है तो उसलिए छोटी-छोटी जो भी बात डॉक्टर कहें उनकी बात माननी इस तरीके सुनने समझाया मुझे हला कि हलका टेंशन भी हो रहा था कि पता नहीं क्यों ऐसा हो रहा तो भगवान से यही है कि भगवान अब जो नेक्स्ट मे पर नहीं पर जाने वाले थे तो मैं भी बाहर सबकी बैठी हुई थी और मैंने का जब तक मैं बस्तर वगएरा साफ कर देती हूँ वैसे उन्हीं ने ज़डू लगा दिये थे आधा काम उन्हीं ने कर दिया था देब को मैंने अच्छा स्कूल भेज दिया था उसको मैं मैं पीछे भाग रही थी कि नहीं मुझे नहीं कराना नहीं कराना फिर मम्मी ने मुझे बहुत समझाया उसकी बाद फिर मैं फैनली गई थी देखी उन्हीं के साथ गई हुई थी और यहां पे बस लाइन लगा लिये थी क्योंकि पता है कि गवर्मेंट वाले काम ऐसी होते है आपको घंटो लाइनों में खड़ा रहना होता है तब जाके आपका नमबर आता है तो वही चीज़े मेरा सोनोग्राफी था और कुछ खापी की गई नहीं थी पानी बस आपको खूब पीना था तो यहां पे बस मैं यह जमा कर रही थी तो तुरंत में मैडम ने लिखा था सोनोग्राफी के लिए तो फिर मुझे जल्दी हाला कि जादा लाइन में नहीं खड़ा रहना पड़ा पर फिर भी थोड़ा बहुत खड़ा रहना पड़ेगा ही न तो यहां पर मैं फटा फट पानी पी रहे थी क्योंकि ऐसा होता है यहां पर कि डॉक्टर ने बोला था आ बहुत देर में मेरी लाइन लगी थी ख़वराट इतनी हो रहे थी कि मेरी पर्ची तक गिर गए थी यह देखे और इतनी लंबी लाइन लगी 10-25 बॉति मैं बोल रहे थी तुम रहने दो मैं खड़ी हो जाती हूं मैंने का रहने दो आप मत परिशानां आप भाँ किनारे ख मुझे मम्मी के आजाने से थोड़ी क्या बहुत हिमत मुली यहां मुझे खड़े होने में भी प्रॉब्लम जा रही थी आलग कि ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है पर वह है ना कि मैडम ने लिखा है सोनोग्राफी तो कुछ सोच समझ के दुबारा से लिखा होगा और उनको भी एक्चुली समझ में नहीं आ रहा था क्योंकि पता नहीं क्यों नहीं आ रहा था मुझे नहीं पता तो बोई नेक्स राउन के लिए बोला था और हस्बिन घर में अकेले थे तो हमारी यहां पर देखे सोनोग्राफी रिपोर्ट भी मिल गई थी पर वो मैं आप लोगों से घर जाके शियर करूंगी यहां पर नहीं करूंगी और क्योंकि जो यह यह लोग न ऐसे पिक्चर्स में नहीं समझ में आता है इनका पिक्चर् ब्राइवाट बहुत बड़ा है और यहां पर सभी तरीके के एलाज भी होते हैं हगा तो हम यहीं पर आये थे आठका देव की डिलेव्री यहीं पर वोई थी एक्षली यह मैंने देखा है प्राइवाट जितने भी होस्पिटल होते हैं तो वहां पर ना चाहते हुए बोलो क्या करते ऑप्रेशन कर देते हैं जो दूसरी बार सुनो कर आफ है और मेरे के पाइन देखे रही थी क्योंकि आपको बाद में बताऊंगे क्यों मैं ये चानफ सुनो कर आफ हुई आते साथ पानी गरम करने रहती है क्योंकि तो बहुत लाइट चालूगा है नहाओं भी सीधे अभी बहुत ठंडा हुआ चल रही थी अंदर अभी अभी मामी भी नहा रही है तो यहां पर मैं बता दूं आप लोग कि प्लेशे इंटा के बारे में भी कुछ बताया है और भी कुछ बताया है तो अच्छे पहले सब्सक्राइब करें तो अभी नहां के सीधे में आप से अभी मिल रही है यहीं बैटके खाना क्या है मैंने मुझे और रायता और फुच्छी बहुत थोड़ी सी खाई है अब तरी मुझे इन लब खाना ही नहीं कप रहाता फिर मैंने नहीं का है और सुबह आस्ता करकी तो मुझे नहीं पता कि अभी क्या मेरे साथ हो रहा क्या नहीं हो रहा पर यह कि मुझे बहुत थकावट लग रही है और मेरा फेज भी ना मिल्कों से चेंज होते जा रहा है पूरा चेंज होते जा रहा है और मैं बहुत जादा प्रावट होता है तो मैं बता दूं कि जो मेरा ब्लड था जब मैंने बाहर चेक अप कराया था ना लायल पैसलोजी में तो वहां मेरा ब्लड 9 पॉइंट को स्था और अभी जो मेडिकल में मेरा हुजिन हुआ है पाई थी अक्षिरी हमोगलोगन की तो मेरा पता आठ पॉइंट कुछ है और पता नहीं समझ में ही नहीं आ रहा है कि क्या है क्या नहीं है अच्छा कि जो वह वाली रिपोर्ट है रहती है ना कवर्मेंट की तो बोक्टर ही बता पाते तो मेरे डॉक्टर जो गुलू बार और मुझे बहुत बहुत लग रहा है कि देव के टाइम मेरा ब्लड भी दब दस के अराउंड ही था दस के अंदर ही अंदर था नौ पहुच गया था लास्ट लास्ट में बद क्यों नॉर्मा डेलेवरी होती है ना तो वह उसको नौ तो चाहिए ही होता है ब्लड और अच् कुछ प्रॉब्लम कर रहा था तो जब हम मैं आगन बाड़ी जाती थी तो मैंने खुल के पूछा था और जब मैं प्राइवेट भी गई थी ने एक दुबार आपको बताया मैंने अब तो मैं प्राइवेट नहीं दिखा रही और सीधे गवर्मेंट तो प्राइवेट जब हाँ अगर चांस रहे तो बीपी बढ़ सकता है बीपी में कोई प्रावलम होगा क्योंकि किटनी से रिलेटिट सुगार या बीपी बहुत ज़्यादा धिहन देना पड़ता है यह कहातर बोले यह सब अभी पता नहीं चलेगा वह साथ वे आट वे पता चलेगा तो भगवा महीने ही बाकी आप यह समझ लीजिए दो धाई महीने बाकी है तो हमत बना के मुझे रखी नहीं होगी और क्या बोलू क्या नहीं बोलू सिचेशन को देखके तो जो मेरी फर्स्ट उनोग्राफिय में कोई प्रावलम आ गई थी तो उन्होंने मैडम ने कहा दुबारा आप कराने तो मैंने दूसरी कराई है अभी दूसरी दिखाई नहीं था गूरु बार को दिखा होंगी तो पर चीछा वारा किया होता है एक आप फर्स्ट टाइम मैं नहीं हो पाय थे मेरे जो सोनोग्राफिय में होते होंगे और वह लिखना भूल गया हूंके डॉक्टर महां के तो बोले आप सेकेंड बार करा तो फिर मेरा सेकेंड बार हुआ चली फिर आगे आप से थोट दिया मैं पता नहीं कम मिलती हूँ पर अब सीधे थोड़ा सा आराम कर तो साम का टैम था और यहाँ पे चाय और तोस खा रहा था देव अपने आप से खा रहा था अच्छा उसको भूग लगती है तो वो यह जरूर बता देता है ममा मुझे भूग लगी है कि नहीं लगी है पता नहीं है कहां से उसको फोटो मिल गई थी तो देखिए यह ना जब हमारा ट्रांस्प्लांट हो रहा था तब हमने खिचवाई थी इसमें देखिए हजबन कितने ज्यादा ब बिल्कुल भी बेग तो यह सब भी बाते कर रहे थे हैं हम और ममी कि क्या लाइफ मतलब कितनी बड़ी प्रावनम से निकले हैं है ना तो और बहुत अच्छा लग रहा है उनसे इस समय उनके साथ रहने में कोई सहा रहा तो है इस तरीके इससे फील हो रहा है और एक काली चाय ही बनाई है हमने अच्छी हम दूद वाली इसलिए नहीं पीते हैं कि फिर गैस बगएरा बनती है इस वरे पर मैं नहीं पीती हूं और ममी भी चाय नहीं पीती हैं दूद वाली तो हमने काली ही बनाई थी और देब भी काली चाय और तोस खा रहा था तो यह है और आप लोग भी बोलते आरती आपने अर्टरसांट कराया तो आपने उसकी रिपोर्ट शेर क्यों नहीं की तो उसलिए नहीं की थी मैंने क्योंकि मुझे उसमें समझ में नहीं आया तो डॉक्टर ने खुद मुझे डरा दिया था और मैं आप सबसे नहीं बताती पर मैंने कहा कि चलो आप दूसरा जब मेरा रिट्रा साउंड हो गया है तो फिर मैं आप लोग से चिक्र करती हूँ शायद आप लोग बैसे तो मैडम ही अच्छा बताएंगी तो वो कल गुरू बार को बताएंगी और यहाँ पे देखिए बैठी हुई हूँ एक्शली मैं सबजी काट काट के दे रही थी तो ममी बहाँ पे बना दे रही थी और थोड़ा बैठो जुको तो कमर में पेन थोड़ा बैठो तो फिर सीने में पेन ऐसा हो रहा है अभी और यह कोई मेरे साथ नहीं होता है अब आप सोचेंगे आरती के स सारी प्रेगनेंट लेडियों के साथ इस तरह में होता है मुझसे ना मैं इस तरीके सही उठती हूँ कि मुझसे एकदम से खड़े होते नहीं आता है तो चलिए मैं सोनोग्राफी शेयर करती है तो मेरे सोनोग्राफी डिपोर्ट आ गया है और असला बंद देखने मेरे दो सोनोग्राफी हुआ है अब आप समा सक्टेडियों कि सोनोग्राफी एक बार में पता चल जाती है और यह मेरी थर्ड सोनोग्राफी थी तो जो कि डॉक्टर ने बोला था आपको जरूरी है कि मैं परशान नहीं करना चाहती थी वैसे भी परशान थे कहा कि आप दूसरी सोनोग्राफी कराई उसके अमसार से लेखते हैं कि साइड डॉक्टर के तरफ से लिए कोई गलबड़ी हो सकती है कि मेरा एंट्री स्कैन हो ठीक था तो अचलिए हमें को बताते हैं और आपको पता तो आप बताई लिएगा अब भी होई थी ना तो इसमें भी नहीं पता आपको समझने आ रहे हैं तो बहुत नहीं बैचती है अजयर यह समझ में तो आनी रहा के वुट में आ रहा होगा और इस जो पहले सुनुग्राफिय थी उसमें थोड़ी सी प्रॉब्बलम बताये ती अभी यह दुबारा कर आई है तो मुझे समझ में तो आनी रहें क्या क्या सा है पर जब सोनुग्राफिय कर रहे थे ना तो वोग्त थे तुमने पहले कही सॉनो ग्राफी कराई है यह जी सर तो मैंने थे प्रब्ब्लम बताई कि सर। मैं कितनी रोणों भरकर नियुक्षिकर करें। अब इनको भी दगा कि अभी है तो में सोनोग्राफिय होटी है और जो लिपके देते हैं और ऑसे मौन ही इוץ मलता है अई हाँ ब्लाड गाईOhitips Sorumumab voi क्या होता है हिए अजम करना हम एक बना गायरा है राइजोर्जिस्ट हीमोग्लोबिन है न वो 6.8 है ना समझ में नहीं आ रहा है कि यह कौन सा है और अखेले में दिया है और मेरा मेरा 8.8 है अगर आपको दिख रहा होगा तो बाइचे समझ में नहीं आ रहा है कि आसा इतना कम क्यों बागी तो यह रिपोर्ट जो मेरा मैं बताऊं कि क्रिट नाइन की हर मंथ चेक अप के लिए बोला था मेरा क्रिट नाइन अभी जीरो पॉइंट नाइन करती है मतलब ठीक है ब्लड यूरिया भी मेरा भी ठीक है और ब्लड सुगर मेरा कितना है 70 है ना सुगर भी मेरा ठीक है और बीबी ठीक था तो बस यह बनाए है देखे क्या होता है कर जाएंगे हम गुरुवार को और इसकी मैं सोच रहे हूं मेडिकल मेडिकल की अलग फाइल बना लेती है क्योंकी एसी जोनोग्राफी भू में देते है रोप्टर झाली कर दो